उत्तरप्रदेश के जनपधापुड पुलीस ने लूट वचोरी की घटना को अंजाम देने वाले एक गिरो का परदाफाश करते हुए गिरो के जहा सदस्य को गिरफतार किया है तो वही उनके कबजे से भारी मात्रा में अवैध हतियार एवं लूट से सम्मंदित वाहन बरामत करने में सफलता हासिल कर ली आपको बता दे कि जनपधापुर के पुलीस सदिक्षक नीरज कुमार जादौन वा अपर पुलीस सदिक्षक सर्वेश कुमार मिश्रा के आदेश निर्देश पर पुलीस क्षेत्रा दिकारी वैभग कुमार पांडे के निर्देशन में अपरादियों की धरपकड़ अभि दिनगर रोट सिद्जिला अस्पताल के पास से पाच आरोपियों को गिरफतार करने में सफलता हासिल कर ली। जिसके बाद पुलीस ने उनके कबज़स से जहां भारी भातना बे अवेध हतियार बरामत कर लिया तो वही लूट वचोरी से समंदित वाहन की बरामत किया। एक प्रेसवारता के दोरान हमारे समवादाता से बात करते हुए पुलीस अदिक शक्त नीरज कुमार ने बताया कि पाच कोक्यात अपरादी जिनोंने विगत नमबर महा में एक फाइनेंस कर्मी से जहां लूट की थी तो वही उसे दिन उन्होंने ठाना देहात क्षेत्र के ए एक क्लेक्शन एजेंट से लगबग एक लाग रुपई की लूट ही एक संगेटित ग्रोव है पांस अदसी ग्रोव है जिसका लीडर मोनु है जो कि मेरट करहने वाला बहुती कुख्यात अपरादी है लगबग इसके उपर 18-20 मुकदमे दर्ज हैं संगीन दारों के मुकद देहाद थाने में और हापुन नगत थाने में उसका खुलासा हुआ है साथ ही साथ यह जो मोनु अपरादी है यह मेरट के विवन मुकदमों में वांशित भी चल रहा है और उसकी बहुती तगड़ी दुश्मनी चल रही है और वह हत्या करने की इरादे से वैध हत्यार पलता हासिल की है इसके लिए उन्होंने पुलीस टींग को 15,000 इनाम देने के घोशना की इन बीसे न्यूस के लिए हापुर से अनिल कशप की रिपोर्ट